बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं डियर स्टूडेंट्स? उम्मीद करता हूँ आप सब लोग ठीक ठाक होंगे। डियर स्टूडेंट्स, nd year के मोस्ट इंपॉर्टेंट Islamiat ikhtiari का गेस पेपर जो आप लोगों के साथ शेयर करने जा रहा हूँ। हल शुदा गेस पेपर है, आप लोगों को तैयारी करने में बहुत आसानी रहेगी। ये जो है मुख्तसर क्वेश्चन है जो आप लोगों के साथ शेयर करूँगा। इंशाल्लाह एम सी क्यूज़ और आप लोगों के साथ जो है लॉन्ग क्वेश्चन जो है वो भी शेयर करूँगा, क्योंकि वीडियो ज़्यादा लेंथी हो जानी है, तो इसलिए जो है आज की इस वीडियो में शार्ट क्वेश्चन। तो पहला क्वेश्चन है, इजाज़ुल कुरान से क्या मुराद है? ये आप लोग जो है आंसर ख़ुद देखते जाइएगा। उसके बाद है कुरान की दूसरी मंजिल कहाँ से शुरू होती है। नेक्स्ट है कुरान के नज़ूल का मकसद एक सतर में बयान करें। उसके बाद है कुरान की जिस सूरा का हिस्सा आपके कोर्स में है उसका नाम लिखें। उसके बाद है मक्की और मदनी सूरतों की तादाद लिखें। नेक्स्ट है हरूफ मक़्तआत से क्या मुराद है। तो ये वही हरूफ मक़्तआत की वो आ रहे हैं क्वेश्चन जो है वो पिछले पेज पर आपने देखा था। उसके बाद ला योमिनून का तर्जमा लिखें। फिर आगे फिर है बऊज़ातन से क्या मुराद है, तो हल शुदा है। ये आप वीडियो की स्पीड स्लो करके इनको देख लीजिएगा। कुरान में इंसानी ज़िंदगी या दो ज़िंदगियों का जिक्र है, इससे क्या मुराद है। नेक्स्ट है बारिश का इंसानी ज़िंदगी पर क्या असर है, मुनाफिकीन की मिसाल दे कर इसकी वजाहत करें। उसके बाद नेक्स्ट है हज़रत मूसा और हारून अलैहिस्सलाम की वफ़ात के बाद कौन इनके जानशीन बने। उसके बाद है बनी इसराइल के कितने कबीले थे। नेक्स्ट है बनी इसराइल ने तौरात पर ईमान लाने की कौन सी शर्त रखी। उसके बाद है तर्जमा करें व मल्लाहु बिगाफिल अम्मा तअमलून, तो इसका तर्जमा करना है। नेक्स्ट है बनी इसराइल में अल्लाह ताला ने कितने मबऊस नबी फरमाए। नेक्स्ट है ज़कात के दो फ़ायदे बयान करें। उसके बाद है हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम की वालदा का नाम लिखें। नेक्स्ट है अनबिया बनी इसराइल का कौन सा कबीला था। उसके बाद है शुक्र से क्या मुराद है, तलफ़्फ़ुज़ में गलती हो जाए तो इग्नोर कीजिएगा। हज किस सन हिजरी में फ़र्ज़ हुआ। उसके बाद सुन्नत का मफ़हूम बयान करें। नेक्स्ट जो है नेक्स्ट पेज पर नेक्स्ट है मुत्तफ़िक अलैह हदीस से क्या मुराद है। उसके बाद है कौली और फ़ैली हदीस से क्या मुराद है। नेक्स्ट है हदीस जिब्राइल के मुताबिक एहसान क्या है। उसके बाद है इस्लाम की बुनियाद किन पांच बातों पर है। उसके बाद है इंसानी जिस्म में दिल की अहमियत क्या है। नेक्स्ट है बिद्दत का मफ़हूम बयान करें या मफ़हूम लिखें। उसके बाद है तदवीन कुरान के कितने अदवार हैं। नेक्स्ट है जामिउल कुरान कौन है। उसके बाद हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम किस सहाबी की शक्ल में आया करते थे। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट जो शार्ट क्वेश्चन है, बोर्ड पेपर में बार बार पूछे गए, ये वही शार्ट क्वेश्चन है। उसके बाद कुरान के दो सफ़ाती नाम लिखें। सिलसिलातुल जहर से क्या मुराद है, वही के बाद वही रुकने के ज़माने को क्या कहते हैं। ये नोट्स जो हैं, जो गेस है ये लेक्चरर हाशमी इख्तियारी नोट्स nd year. उसके बाद जो है वही के बाद रुकने के ज़माने को क्या कहते हैं, और कुरान मजीद ग्रामर के लिहाज से क्या है। उसके बाद मुत्तकीन की दो सफ़ात तहरीर करें। नेक्स्ट है इन्नी जाइलुन फ़िल अर्ज़ खलीफा का खलीफा का तर्जमा करें। उसके बाद है कुरान मजीद ने सबसे ज़ालिम किसको कहा है। और उसके बाद है बशीर और नज़ीरा, बशीरम और नज़ीरा कौन है। उसके बाद है तहवील किबला से क्या मुराद है, तो ये देख लें। नेक्स्ट क्वेश्चन है मस्जिद किबलतैन कौन सी मस्जिद है। उसके बाद है वल्लज़ीना आमनू अशद्दु हुब्बल्लाह का तर्जमा करें। समंदर के दो फ़वाइद बयान करें। नेक्स्ट है सफ़ा और मरवा से क्या मुराद है। उसके बाद <clears throat> नेक्स्ट है सिबगतुल्लाह से क्या मुराद है। नेक्स्ट है मिल्लत इब्राहिमी से क्या मुराद है। उसके बाद है सहा सित्ता से क्या मुराद है। नेक्स्ट है मुवत्ता किसकी किताब है। हदीस की अहमियत पर एक आयत और उसका तर्जमा लिखें। हदीस की अहमियत पर हदीस लिखें। उसके बाद है बनी इस्लाम अली खुम्स का तर्जमा लिखें। उसके बाद है अरकान इस्लाम से क्या मुराद है, उनके नाम लिखें। तो नेक्स्ट है ये तर्जमा जो है इसका लिखना है। उसके बाद हदीस की रोशनी में नेकी और बदी की तारीफ़ क्या है। नेक्स्ट है फ़ेल अमर की तारीफ़ करें। उसके बाद है मुरक्कब तसीफ़ी की तारीफ़ करें। नेक्स्ट है वही की इकसाम लिखें। कुरान किस महीने में नाजिल हुआ। कुरान पाक की दो खसूसियात लिखें। इंजील किस नबी पर नाजिल हुई। उम्मत वस्त से क्या मुराद है। और उसके बाद है इबलीस ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करने से इनकार क्यों किया। उसके बाद है हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम ने अपने बेटों को क्या नसीहत की। नेक्स्ट है नमाज के दो फ़ायदे लिखें। उसके बाद हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपना असा किस चीज़ पर मारा। बनी इसराइल ने कितने अनबिया को शहीद किया। तो इसका आंसर जो है वो नेक्स्ट पेज पर है। मज़ीद तो ये जो है आंसर दिया हुआ है कि एक दिन में पैंतालीस नबियों और एक सौ सत्तर सालहीन को कत्ल कर दिया था, जो इनको अच्छी बातों का हुक्म दिया करते थे। और इस तरह हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम और हज़रत याह्या अलैहिस्सलाम को भी शहीद कर दिया गया। और एक कौल के मुताबिक हज़रत याह्या अलैहिस्सलाम को बैतुल मुक़द्दस में हैकल सुलेमान और कुर्बान गाह के दरमियान शहीद किया गया। और इस जगह पर आप अलैहिस्सलाम से पहले सत्तर अंबिया कराम को यहूदी शहीद कर चुके थे। तो यहूद की दो खराबियाँ लिखें। और उसके बाद बनी इसराइल की तौबा की शर्त क्या थी। और उसके बाद है इसराइल से क्या मुराद है। नेक्स्ट है नेक्स्ट है तर्जमा करें। तो उसके बाद हज़रत यकूब के वालिद, यकूब अलैहिस्सलाम के वालिद और दादा का नाम लिखें। नेक्स्ट है इमाम उन्नास से क्या मुराद है। और इसका थोड़ा सा आंसर जो है वो नेक्स्ट पेज पर। तो ये आंसर है पिछले का थोड़ा सा। उसके बाद शुक्र की इकसाम लिखें। नेक्स्ट है सहा सित्ता में से दो किताबों के नाम लिखें। हदीस की उस किताब का नाम लिखें जो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहद में लिखी गई। और उसके बाद है अरबईन की चौथी हदीस में तकदीर का मफ़हूम लिखें। तो ये उसकी इकसाम भी दी हुई हैं। उसके बाद है हदीस की रूह से जन्नत के दाखिले का मियार क्या है। नेक्स्ट है हदीस की रूह से लोगों की मोहब्बत का क्या ज़रिया है। उसके बाद इस्लामी अख़ुव्वत कायम करने का एक तकाज़ा लिखें। नेक्स्ट है इसमें नकरा से क्या मुराद है, मिसाल दें। उसके बाद मदनी सूरतों से क्या मुराद है। फिर है कोई से दो कातबीन वही के नाम लिखें। उसके बाद है मुनाफिकीन की दो निशानियाँ लिखें। और नेक्स्ट है तर्जमा लिखें। उसके बाद फिर ये तर्जमा जो है लिखने वाला है। नेक्स्ट है यहूद किस फरिश्ते को अपना दुश्मन समझते थे और क्यों। और ये जो है आप लोगों का क्वेश्चन नंबर 84। नेक्स्ट है कोई से दो आदाब मस्जिद लिखें, वाक़या रफ़ा तौर पर मुख्तसर तहरीर करें। और उसके बाद है नसरानी किन को कहा जाता है। उसके बाद है हरूत व मरूत से क्या मुराद है। उसके बाद है ताबई किसे कहते हैं। नेक्स्ट है हदीस जब्राईल के मुताबिक ईमान क्या है। और नेक्स्ट पेज पर मूव करते हैं।
तो नेक्स्ट है ये दी हुई हैं दो, इनको इनका तर्जमा लिखना है। उसके बाद अल्लाह की चरागाह से क्या मुराद है, ये मैं इसलिए नहीं बोल रहा क्योंकि अराब नहीं लिखे हुए तो मिस्टेक हो सकती है, लेकिन आपको तो जब ये सामने आएगी तो आपको पता चल जाएगा कि फ़लानी आयत है। उसके बाद अल्लाह की चरागाह से क्या मुराद है, इस्लाम में रिज़्क़ हलाल की क्या अहमियत है। उसके बाद फिर है तर्जमा करें। नेक्स्ट है हया के बारे में मुख्तसर तहरीर करें। कुरान की बड़ी और छोटी सूरत का नाम लिखें। तरतीब तौकीफ़ी से क्या मुराद है। तो इसका आंसर जो है थोड़ा सा वो नेक्स्ट पेज पर होगा। तो ये तरतीब तौफ़ीक की तौकीफ़ी का जो है वो बकिया आंसर। उसके बाद है मक्की सूरतों की दो खसूसियात लिखें। नेक्स्ट है बनी इसराइल किन नबी किस नबी की औलाद हैं। नेक्स्ट है जमा तदवीन कुरान से क्या मुराद है। उसके बाद है हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के दो मोजज़ात बयान करें। नेक्स्ट है हारूत मरूत लोगों को क्या सिखाते थे। उसके बाद दीन किससे खैर ख्वाही का नाम है। नेक्स्ट है रोयाए सादका से क्या मुराद है। ईमान का मायनी व मफ़हूम बयान करें। उसके बाद एतक़ादी मुनाफिक किसको कहते हैं। नेक्स्ट है हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की फ़ज़ीलत की वजह क्या थी। उसके बाद योम सब्त की पाबंदियाँ क्या थी। नेक्स्ट है बनी इसराइल के जादू सिखाने का सबसे मकसद बड़ा मकसद क्या होता था। तो ये जो है इसका आंसर नेक्स्ट पेज पर बकिया। अस्तगफिरुल्लाह। उसके बाद आजमाइश के बाद अल्लाह ताला ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से क्या फ़रमाया। नेक्स्ट है हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम ने मौत के वक्त अपनी औलाद से क्या पूछा। नेक्स्ट है खाना काबा को किबला बनाने का मकसद क्या था। उसके बाद क़यामत के दिन मुशरिकीन की ख्वाहिश क्या होगी। और उसके बाद है तदवीन हदीस के तीनों अदवार के नाम लिखें। नेक्स्ट है सहीन किसे कहते हैं। उसके बाद इमाम बुखारी कब और कहाँ पैदा हुए। सहाबी किसे कहते हैं। नेक्स्ट है क़यामत की दो निशानें तहरीर करें। हदीस के मुताबिक कत्ल मुस्लिम की जायज़ सूरतें तहरीर करें। हदीस में जन्नत में दाखिले का कम से कम क्या मयार बताया गया, इसका आंसर पहले आ चुका है सवाल नंबर पचहत्तर में। उसके बाद हदीस के मुताबिक हर रोज़ जिस्म के हर जोड़ का सदका किस तरह अदा होगा। और नेक्स्ट है ज़बीहा पर एहसान करने के लिए आप क्या तरीक़ाकार इख्तियार करेंगे, तर्जमा करें। नेक्स्ट भी तर्जमा करें। उसके बाद साबिका अक़वाम की तरह गैर ज़रूरी सवालात करने का क्या नुकसान है।
नेक्स्ट हदीस के मुताबिक लोगों को चेहरों या नथनों के बिल बल क्या चीज़ गिराएगी। फिर फिर है ग्रामर का फ़ेल मुज़ारे की तारीफ़ करें और दो मिसालें दें। उसके बाद है फ़ेल नहीं की तारीफ़ करें और दो मिसालें दें। वही का मफ़हूम बयान करें। वह पहले ही वही की दो आयात अरबी में लिखें और उसका तर्जुमा भी। उसके बाद अल-बकरा से क्या मुराद है। नेक्स्ट है ये तर्जमे हैं इनके लिखने हैं, तो इनके देखते जाएं आप लोग इनके क्योंकि तर्जमे लिखने हैं। उसके बाद अब्दुल्ला बिन उमर बिन अल-आस रज़ी अल्लाह अन्हु की तालीफ़ करदा हदीस की किताब का नाम क्या है। फिर है मतन हदीस से क्या मुराद है। और उसके बाद हदीस की अहमियत बयान करें। और नेक्स्ट है हदीस जबरील के मुताबिक इस्लाम क्या है। और हदीस में मशकूक चीज़ों के बारे में क्या हुक्म है। नेक्स्ट है तहमीद से क्या मुराद है। इकराम जार से क्या मुराद है। फ़ेल माजी की तारीफ़ करें और इसकी एक मिसाल दें। मदनी सूरतों की दो खसूसियात लिखें। उसके बाद हिफाज़त कुरान के मुतालिक आयत लिखें। और उसके बाद है तर्जमा बनी इसराइल पर दो इनामात खुदाबंदी तहरीर करें। फिर है किन दो हस्तियों को दरख्त के करीब जाने से मना किया गया। उसके बाद बछड़े को की पूजा करने वालों के साथ क्या सलूक किया गया। तो ये जो पिछले पेज पर सवाल था, बछड़े की पूजा करने पर बनी इसराइल के लोगों की यह सज़ा ठहरी कि एक दूसरे को कत्ल करें, वो भी इस तरह के हर शख्स अपने अपने करीबी अजीज़ को कत्ल करे। इस तरह अल्लाह ताला ने मन हैसल जमात इनकी तौबा कबूल फरमाई। उसके बाद बनी इसराइल को किस किस्म की गाय ज़िबह करने का हुक्म मिला। तो नेक्स्ट है अल-हमी का मफ़हूम बयान करें। और नेक्स्ट वल्लाह समीउन अलीम का तर्जमा लिखें। रूहुल कुद्स से क्या मुराद है। उसके बाद हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की किस बात पर नमरूद लाजवाब हो गया। और खौफ और हुज़न से क्या मुराद है। उसके बाद है मायनी लिखें। तो ये कुछ अल्फाज हैं इनके मायनी, नेक्स्ट पेज पर भी अल्फाज हैं पढ़े। उसके बाद कुरान मजीद के असलूब असलूब बयान की वजाहत करें। रोज़े की अहमियत के बारे में हदीस का तर्जमा लिखें। ईमान की सत्तर से ज़्यादा शाखें हैं, सबसे अफजल कौन सी है। सूरत बकरा के दो मज़ामीन तहरीर करें। और ज़माने को बुरा कहना क्यों गलत है। नेक्स्ट है दो कबीरा गुनाह तहरीर करें। उसके बाद है इनकी जमा बनाएं, ये जो आपको नज़र आ रहे हैं तो इनकी जमा बनाएं, तालिब की तलबा। तो इस तरह इन सारों की जमा बनाना आप लोगों को आनी चाहिए। तो इनको देख लें, फिर जो है हम नेक्स्ट सेकंड लास्ट पेज की जानिब जो है वो मूव करते हैं शार्ट क्वेश्चंस के।
उसके बाद नेक्स्ट है मुज़क्कर की मुअन्नस लिखें, ये कुछ अल्फाज हैं, ये मुज़क्कर के इनके मुअन्नस लिखने हैं। उसके बाद है हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम से कौन सा अहद लिया गया, किस आदमी की इस्लाम की खूबियाँ क्या है, किसी आदमी की इस्लाम की खूबियाँ क्या है, और गुस्से का इलाज क्या है। नेक्स्ट है हजूर अकरम सल्लल्लाहु का आईना कहने से मना क्यों किया गया है, और यंसुरु से मुज़ारे मजहूल बनाए, उसका फ़ेल मज़ारा बनाए। ये कुछ अल्फाज दिए, इनके फ़ेल मज़ारे जो है वो बनाने हैं। तो लास्ट पेज है, ये कुछ अल्फाज दिए गए, यौमिन बिल ग़ैब, इसका तर्जमा, इसका जो है वो तर्जमा करना है। और उसके बाद दूसरा 173 इसका भी तर्जमा, 174 तर्जमा, 175 तर्जमा, 176 तर्जमा, 177 इसका भी तर्जमा, 178 इसका भी तर्जमा, 179 इसका भी तर्जमा, और 180 इसका भी तर्जमा, 181 इसका भी तर्जमा, और 182 तर्जमा, 183 तर्जमा। तो ये डियर स्टूडेंट्स आप लोगों के इस्लाम इख्तियारी का बेस्ट से बेस्ट गेस पेपर है जो कि मैंने आप लोगों के साथ सोल्व जो है वह शेयर किया है। तो उम्मीद करता हूँ आपको क्लियर हो गया होगा। इसके अलावा जो गेस पेपर मैंने लास्ट टाइम शेयर किया था वो भी आपको टैब शो करवा देता हूँ, तो वहाँ से भी आप लोग जो है आइडिया मज़ीद ले सकते हैं इस्लामियत इख्तियारी पेपर का। तो बाकी जो है चैनल पर न्यू है तो चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। उर्दू, इंग्लिश, मुताला पाकिस्तान, आलमोस्ट हर सब्जेक्ट का गेस पेपर जो है वो मैं शेयर कर चुका हूँ। तो चैनल पर न्यू है तो लाजमी जो है चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि फ्यूचर में जो गेस पेपर मैं आपके साथ शेयर करूँ वो आप लोगों को जो है मिस ना हो, नोटिफिकेशन में आपको मिल जाए। बाकी आपने पिछले गेस पेपर देखने हैं तो आप लोग जो है 12th आगे सब्जेक्ट का नाम लिख के गेस आगे year by HBSA Education लिखेंगे तो सर्च करेंगे तो पहले नंबर पे आपको हर सब्जेक्ट की गेस पेपर जो है वीडियो जो है वो देखने को मिल जाएगी। तो दुआ में याद रखना है। Best of luck for exam. अल्लाह हाफिज़।